हाई, मैं प्रियांका और आपका स्वागत है दे टेरेस किचन में आज के इस प्रेशर कुकर रेसिपी स्फोर बिगिनर्स एपिसोड में मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ चिकन स्पेगेटी की रेसिपी ये एक वन पॉट रेसिपी है जो काफी फिलिंग होती है, बनाना आसान है, सूपर टेस्टी भी लगती है इससे बनाने के लिए मैं यूज करने वाली हूँ अगारो इंपीरियल इलेक्ट्रिक प्रेशर कुकर चलिए रेसिपी शुरू करते हैं ये एक वन पॉट रेसिपी है, जिसके लिए मैं अपने अपने प्रेशर कुकर में पहले सौटे मोट आउन करूंगी जिससे मैं बिना प्रेशर कुकर का ढखकर लगाए, नॉर्मल बरतन की तरस में खाना बना सकती हूँ तो सबसे पहले हमें चाहिए 2-3 टीस्पून तेल नेक्स मैं डाल रही हूँ 2 टीस्पून बारी कटा हुआ लैसुन लैसुन को भी ज्यादा फ्राय नहीं करना है, हलका सा हमें फ्राय करना है इसके बाद मैं इस कुकर में डाल रही हूँ एक चिकन ब्रेस्ट तो मीडियम साइस का ये चिकन ब्रेस्ट है, इसे हमें हलका सा पकाना है थोड़ी सी सीजनिंग के लिए मैं याँ पर ब्लाक पेपर यानी काले मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ इसका है, अगर आप चिकन ब्रेस्ट को ज्यादा पका देंगे, ओवर कुक कर देंगे तो ये हाड हो जाएगा और चूई हो जाएगा कीप वाम मोड को कैंसल करके मैं अपने आप इसका प्रेशर रिलीस होने दूगी तो प्रेशर पूरी तरह निकल चुका है, नॉर्मल प्रेशर कुकर की तरह नॉर्मल प्रेशर कुकर पर आप लो फ्लेम पर, लो से मीडियम फ्लेम पर केवल एक CTE से पकाएं तो चिकन प्रेस अच्छे से पक गया है, काफी जूसी है और ये श्रिंक भी हो गया क्योंकि यह से जोड़ा से श्रिंक होता ही है तो यह जो बचे हुए juices है इसमें हमें डालने है टोमेटो प्यूरे तो मीडियम साइस के टमाटर को मैंने मिक्सी में पीसा है नेक्स हमें इसमें डालना है दो टीस्पून लैसुन बारी कटा हुआ मैं दो तरग की लाल मेश यूज़ कर रही हूँ आधा टीस्पून टीखी वाली और थ्रीफोस ब्याड की ताकि कलर अच्छा है और तीखापन सही बना रहे आधा टीस्पून पीजा सीजनिंग जो रेडी मेड मिलती है अप्रोक्सिमितली एक टेबल स्पून बटर बटर अगर आपको नहीं यूज़ करना है तो आप नॉर्मल टेल डाल सकते हैं नेक्स यहाँ पर मैं डाल रही हूँ टेस्ट के हिसाब से नमक तो नमक आप बाद में टेस्ट करके कम तो नहीं पर जादा डाल सकते हैं तो शिरुवात के कम ही डालें तो हलका सा पकाएं और जब तेल या बटर सेपरेट होने लगें फिर डालें थोड़ी से चीनी शीनी से टेमाटर का टेस्ट बैलन्स होता है और काफी अच्छा स्वाद आता है तो हमारी ये ग्रेवी ओल्मोस्ट बन गई है तो इसमें हमें डालना है पानी लगबख 3-4 गप नेक्स मैं डाल रही हूँ 100 ग्राम स्पगेटी पास्ता प्रेशर कुकर डीप है इसलिए में जो स्पगेटी तोडने की जरूरत नहीं पड़ी अगर आप घर का नॉर्मल प्रेशर कुकर यूज करते हैं तो आप स्पगेटी को दो टुकडों में कट करके डाल सकते हैं तो अब मैंने सौटे मोट कैंसल किया है और प्रेशर कुक मैं इसे कर रही हूँ 5 मिनिट के लिए हाई प्रेशर पर इस तरह की वन पॉट रेशिपी जल्दी बन जाती है और आपको बहुत सारी अलग-अलग चीज़े बनानी नहीं पड़ती है तो यह बन गया है और मैंने नैशरली इसका प्रेशर रिलीज होने दिया है स्पगेटी अच्छे से पक गई है और इसमें थोड़ा सा भी आप देख रहे हैं कि पानी है हलका सा कुक करें लेकिन पूरा ड्राय ना करें क्योंकि यह जो अच्छा सा सौस है यह आपको खाते समय बड़ा अच्छा लगेगा स्पगेटी ड्राय नहीं लगेगी स्पगेटी को एक प्लेट या बोल में सर्फ करें और उपर से स्लाइस किया हुआ चिकन रखें चिकन के ऊपर भी सीजनिंग है पर आप चाहें तो थोड़ी से लाल मिर्च इस तरह से गार्निशिंग के लिए डाल सकते हैं कलर भी अच्छा आएगा और थोड़ा सा धनिया अब बड़े रेस्टरंट जैसी ये डिश आप घर पर बना सकते हैं अगारो इंपीरियल एलेक्ट्रिक प्रेशर कुकर के साथ इस सेम प्रेशर कुकर एट लीटर साइज में भी अवियलिबल है I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी और आप जरूर इसे ट्राइ करना चाहेंगे वीडियो पसंद आए हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई